One two three, one two three, mic testing one two three, mic testing one two three. तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं एक्चुअली एक मार्केटिंग के लिए वीडियो रिकॉर्ड करने वाला हूँ। अब होता क्या है कि मैं यहाँ बैठा रहता हूँ और अचानक से अगर मैं वीडियो रिकॉर्ड कर दूंगा विदाउट प्रैक्टिस करे तो मेरी जो आवाज़ है उसमें एक एनर्जी दिखाई नहीं देगी, वो आवाज़ बिल्कुल दबी दबी रहेगी। तो मैं क्या करता हूँ, उसके पहले थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेता हूँ। One two three, one two three, one two three, mic testing one two three. So this is how I practice. इससे क्या है कि मेरी जबड़ा जो है खुल जाता है, फ्लेक्सिबल हो जाता है and it is very important. अचानक से जाके you can not give the presentation, you have to do the warm up. <clears throat> जब आप जिम करते हैं तो आप वार्म अप करते हैं, और मैंने बहुत से लोगों को देखा है जब वो हम जाते हैं कोई स्पीच वगैरह देने तो भी वो वार्म अप कर रहे होते हैं। तो warm up is always advisable, warm up ज़रूर करें। और आप अपने वीडियोस अगर रिकॉर्ड करते हैं मार्केटिंग के लिए तो उन वीडियोस में आपकी जो एनर्जी लेवल है एकदम धांसू वाला होना चाहिए और आपका जो हाथ है एकदम बॉडी लैंग्वेज खुली हुई होनी चाहिए। जैसे कि नील पटेल को देखा होगा, हमेशा ऐसे बतख की तरह उड़ता रहता है Neil Patel, hey guys this is Neil Patel and and बाबा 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 करके बोलता रहता है। तो वो क्या करता है, अपनी बॉडी लैंग्वेज को एकदम खुला हुआ रखता है। और जो लोग अपनी बॉडी लैंग्वेज को खुला हुआ रखते हैं वो ज़्यादा अच्छा इम्पैक्ट डाल पाते हैं सामने वाले पर। दूसरी बात, <clears throat> अपना एकदम नेचुरल रहना है, जो आप हो वही रहना है। तीसरी बात, आपका जो गर्दन है ना, ये मेरा भी पहले ऐसे रहता था, ऐसे मैं ऐसे देखता था, तो ये जो एरिया है फालतू में दिखता रहता है, आपको ऐसे रखना है और कैमरे की तरफ देखना है, that is more effective, ठीक है। और आपका वीडियो रिकॉर्ड कीजिए, अगर आप पूरा वीडियो एक साथ रिकॉर्ड नहीं कर पा रहे हैं तो भाई रुक जाओ, बीच में दो सेंटेंसेस बोल लो, सांस ले लो, फिर बोल दो, राइट, फिर रुक जाओ, थोड़ी देर बाद फिर अपनी बात कह दो, और एक वीडियो एडिटिंग टूल में जाके बीच के जो गैप्स हैं उन्हें हटा दो, राइट। फिर जो वीडियो निकल के आएगी वो एकदम परफेक्ट मार्केटिंग वीडियो निकल के आएगी। और ऐसी मार्केटिंग वीडियो को आप अगर यूज़ करेंगे तो बहुत फ़र्क पड़ने वाला है। तो ये जो छोटी सी वीडियो है मेरी, कैसी लगी? एनर्जी लेवल बहुत हाई रखिए, लाइटिंग प्रॉपर रखिए और अपनी बात नेचुरली सामने वाले को ज़रूर बोलिए, थोड़ा सा ड्रामा ज़रूर कीजिए जो मैं कर रहा हूँ आपके सामने। Thanks for watching this video. Comment करके जो बताइए कैसा लगा, और अगर अच्छी लगी हो तो शेयर भी कर दीजिए। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।